नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे CTET लेवल सेकंड का जो पेपर हुआ था, उस लेवल सेकंड के पेपर की कंप्लीट आंसर की हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें। तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन इस पेपर में सही हो रहे हैं। तो दोस्तों, हमारे पास जो पेपर है वह पेपर ई कोड का पेपर है। यदि आप लेवल सेकंड का पेपर देकर आए हैं, नहीं भी देकर आए हैं तो भी आप वीडियो देखिए, क्योंकि ये प्रश्न आपके आगे यदि आप पेपर देंगे तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, ई कोड का जिनके पास पेपर है वो इस पेपर से जैसा का मैं बता रहा हूँ वैसा का वैसा मैच कर लें। जिनके पास ई कोड के अलावा किसी अन्य कोड का पेपर है वो दोस्तों उस पेपर को अपने क्वेश्चन मैच कर लें, क्योंकि क्वेश्चन आगे पीछे हो सकते हैं, बाकी क्वेश्चन वही होंगे। तो इस वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। वीडियो में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे Child Development and Pedagogy, बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के बारे में। इसमें प्रश्न संख्या एक से लेकर तीस तक है, तो इनके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, तो हम आगे और सभी वीडियो आपके लिए अच्छे अच्छे लेकर आते रहेंगे। तो वीडियो को शेयर नहीं किया सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Kalam Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है, उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों आज का यह वीडियो। तो इसमें देखते हैं कि सबसे पहले Child Development and Pedagogy, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का पार्ट है वह शुरू करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन आया था लेवल सेकंड में, आठ तारीख को जो पेपर हुआ था सेकंड पारी में, उसमें देखते हैं। तो ये क्वेश्चन था दोस्तों, नूर विद्यालय में अपना लंच बॉक्स लाना भूल गई तथा यह कहते हुए तान्या ने उसका लंच साझा करने के लिए कहा, तुम्हें आज अपना लंच मेरे साथ साझा करना चाहिए क्योंकि कल मैंने तुम्हारे साथ अपना लंच साझा किया था। लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार नूर का कथन रिक्त स्थान अभिविन्यास प्रारूप को रिक्त स्थान अवस्था पर दर्शाता है। तो इन नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इन चारों में से इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा दोस्तों आदान प्रदान और परंपरागत, यानी आदान प्रदान अभिविन्यास प्रारूप को परंपरागत अवस्था पर दर्शाता है। तो ये चार नंबर आदान प्रदान और परंपरागत इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों, जो ये आंसर की तैयार की गई है ये विशेषज्ञों के द्वारा तैयार की गई है, इसीलिए इसको आने में थोड़ा समय लग गया। एवं बिल्कुल करेक्ट आंसर की है, इसलिए आपको कोई भी किसी भी प्रकार की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बस आप वीडियो को दबाकर शेयर कर दीजिए जिससे सभी तक ये वीडियो पहुंच पाए। नेक्स्ट है, समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त मानी जाने वाली प्रारूपिक विशेषताओं के बारे में जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या कहते हैं? तो ये दो नंबर क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो उन जन सामान्यों जो अवधारणा होती है उनको जेंडर रूढ़िवादिताएं कहते हैं। तो जेंडर रूढ़िवादिता इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है दोस्तों, हाल ही में पाठ्यचर्या में ऐसी कहानियों को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किया गया है जिसमें पिता घर के कार्यों में लगा रहता है और माता साहसी गतिविधियों को करती है। यह कदम किस लिए महत्वपूर्ण है? यह कदम दोस्तों किस लिए महत्वपूर्ण है? तो यह कदम जो है ये जेंडर स्थिरता को प्रोत्साहित करता है, यानी इसमें तीन नंबर जो आंसर है वह इसका राइट आंसर हो गया। नहीं सॉरी, इसमें करेक्शन कर लीजिए, ये जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करता है। ये क्वेश्चन दोस्तों आपको एक बार दोबारा देखिए, क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन का दे रखा है कि हाल ही में पाठ्यचर्या में ऐसी कहानियों को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किया गया है जिसमें पिता घर के कार्य में लगा रहता है और माता साहसिक गतिविधियों करती है। यह कदम किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो ये जो कदम होगा दोस्तों, ये दोस्तों जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करने के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो ये इसमें दो नंबर इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन है वह है दोस्तों, वाइगोट्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा विस्तारित करते हैं तो इसे हमें क्या कहते हैं? तो इसे हम दोस्तों पहाड़ या ढांचा कहते हैं। ये सेम क्वेश्चन दोस्तों लेवल फर्स्ट में भी आया था और लेवल सेकंड में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो वाइगोट्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा विस्तारित करता है तो इसे दोस्तों पहाड़ या ढांचा कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार परिकल्पित निगमनात्मक तर्क किस अवधि में विकसित होता है? तो यह दोस्तों किस अवधि में विकसित होता है? तो यह अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में विकसित होता है। नेक्स्ट है, रिक्त स्थान के अनुसार बच्चों के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रियाओं तथा सांस्कृतिक संदर्भ के प्रभाव को समझना आवश्यक है। तो ये किसने कहा था, किसके अनुसार होगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो हो जाएगा वह हो जाएगा लेव वाइगोट्स्की के द्वारा। तो ये तीन नंबर लेव वाइगोट्स्की इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से निहितार्थ निकालते हुए एक ग्रेड छः से आठ के शिक्षक को अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए? तो अपनी कक्षा में दोस्तों उसको क्या करना चाहिए? अपनी कक्षा में ऐसी समस्याएं प्रस्तुत करनी चाहिए जिसमें तर्क आधारित समाधान की आवश्यकता होती है। तो ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हावर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार तार्किक गणितीय बुद्धि वाले एक व्यक्ति की क्या विशेषताएं हो सकती हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पैटर्न को खोजने की एवं तर्क की लंबी श्रृंखला को हल करने की क्षमता और संवेदनशीलता। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। तो ये क्वेश्चन हो गया और इसका सही उत्तर ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखें दोस्तों, इससे पहले आपसे एक बार फिर निवेदन है, वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर जरूर करते रहें। नेक्स्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो की दोस्तों पीडीएफ फाइल और वीडियो अन्य जो वीडियो है उनका लिंक पाने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप हमारे Telegram ग्रुप से भी आप जरूर जुड़ जाएं, जिस पर आपको वहाँ पर कंप्लीट जो Answer Key है वो वहाँ पर आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। तो क्वेश्चन है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों तथा अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज के जिम्मेदार एवं क्रियाशील सदस्य बनाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे दोस्तों हम समाजीकरण कहते हैं। तो समाजीकरण इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास के संदर्भ में आनुवांशिकता तथा पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित जो कथन है उनमें से कौन सा कथन है सही है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो गया दोस्तों, आनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव विकास को प्रभावित करते हैं। तो ये इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, एक प्रगतिशील कक्षा में क्या होना चाहिए? तो एक प्रगतिशील कक्षा में दोस्तों विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सतत एवं समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल है? तो सतत एवं जो समग्र मूल्यांकन होगा उसमें दोस्तों क्या शामिल है? उसमें दोस्तों विविध प्रकार की रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों संरचनात्मक एवं संकलनात्मक आकलन का प्रयोग करना सम्मिलित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, आपकी कक्षा के एक विद्यार्थी को विभिन्न स्रोतों से बार-बार यह बताया गया है कि उसके सामाजिक वर्ग के लोग शैक्षिक क्षेत्र में निम्न स्तरीय प्रदर्शन करते हैं। इस रूढ़िवादिता एवं परिणामिक रूढ़िवादी आशंका के प्रभाव को कम करने के लिए एक शिक्षक को क्या पहले करनी चाहिए? तो क्या पहल करनी चाहिए दोस्तों? तो एक शिक्षक को विभिन्न सामाजिक वर्गों के रोल मॉडल से संबंधित कहानियां उदाहरण प्रस्तुति करनी चाहिए। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को दोस्तों ये विश्वास करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता एवं शक्ति के अनुसार सीखने की क्षमता होती है या क्षमता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, एक विद्यार्थी कक्षा में निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित करता है। लक्षण दिए गए पढ़ने में के प्रति चिंता, शब्दों या अक्षरों को पहचानने में कठिनाई, निम्न स्तरीय शब्दावली कौशल, पहले पढ़े हुए पाठ को समझने या याद करने में कठिनाई, ये दोस्तों किसके सूचक हैं? तो ये दोस्तों अधिगम अशक्तता वाले विद्यार्थियों के सूचक हैं, यानी तीन नंबर इसका ये राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है दोस्तों, एक शिक्षक एक समावेशी कक्षा में विशेष योग्यता वर्ग वाले अधिगमकर्ता की आवश्यकताओं को किस प्रकार से बता सकता है, संबोधित कर सकता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा दोस्तों, प्रत्येक विद्यार्थी के अधिगम के सशक्त पक्षों एवं कमजोरियों के विश्लेषण के आधार पर विशिष्ट अधिगम उद्देश्यों को विकसित करना है। नेक्स्ट है, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में सृजनात्मक विद्यार्थियों को किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? तो किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? वह दोस्तों अनेक परिप्रेक्ष्यों को प्रोत्साहित करके तथा मूल जो विचार है उनको महत्व देकर प्रोत्साहित कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक कक्षा में सार्थक अधिगम का पक्ष से लेता है? तो कौन सा कारक है वह सार्थक अधिगम का पक्ष लेता है? तो दोस्तों विषय वस्तु तथा बच्चों के संपूर्ण कुशलक्षेम एवं अधिगम के प्रति सच्चा सरोकार रखना इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावशाली समस्या समाधान रणनीति का एक उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर भी दोस्तों साधन साध्य विश्लेषण समस्या को अनेक उपलक्ष्यों में विभाजित करना इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम के लिए एक प्रभावशाली शिक्षक प्रणाली नहीं है? इसमें पूछा गया नहीं है, तो कौन सी नहीं है? तो कौन सी नहीं है दोस्तों? दिए गए ज्ञान को दोहराने पर ध्यान केंद्रित करना यह शिक्षण प्रणाली नहीं है। नेक्स्ट है, शिक्षक कक्षा में पढ़ने में ध्यान न देने वाले बच्चों से किस प्रकार का बर्ताव कर सकते हैं? तो किस प्रकार का बर्ताव कर सकते हैं दोस्तों? उनसे बात करके तथा उनकी अरुचि का कारण जानने की कोशिश करके उनमें सुधार कर सकते हैं। तो ये तीन नंबर इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरचनावादी उपागम बताता है कि रिक्त स्थान ज्ञान की संरचना के लिए अत्यंत आवश्यक है। तो क्या दोस्तों आवश्यक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्यार्थी का पूर्व ज्ञान ज्ञान की संरचना के लिए अत्यंत आवश्यक है। तो 22 नंबर का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्यार्थी का पूर्व ज्ञान। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बच्चे अनेक घटनाओं के बारे में सहजानुभूत सिद्धांतों की संरचना करते हैं, तो इस पृष्ठभूमि में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इस पृष्ठभूमि में दोस्तों एक शिक्षक को जो है वह संवाद के द्वारा बच्चों की इन अवधारणाओं को चुनौती देनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है दोस्तों, संज्ञान एवं संवेग के बीच किस प्रकार का संबंध होता है? तो संज्ञान और संवेग के बीच जो संबंध होता है दोस्तों वह किस प्रकार का होता है? तो ये दोस्तों द्विदिशीय यानी दोनों के बीच एक गतिशील पारस्परिक क्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है निम्नलिखित में से कौन से कारक अधिगम को प्रभावित करते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीचे चार कारक दिए गए हैं, तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों वह हो जाएगा एक, दो, तीन और चार। तो ये चार नंबर इसका सही हो गया और ये चारों ही दोस्तों इसको प्रभावित करते हैं, तो इसका राइट आंसर चार नंबर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या ज्ञान के सार्थक संरचना की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण पहलू है? तो क्या होगा दोस्तों इसका राइट आंसर? इसका आंसर हो जाएगा उद्दीपन प्रतिक्रिया संबंध, इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, जब विद्यार्थी पुरस्कार पाने की इच्छा से बार बार किसी गतिविधि को करने का निर्णय लेता है, जैसा कि एक प्रयोग के नियोजन एवं संचालन करना जो कि प्रत्यक्ष रूप से उस गतिविधि से संबंधित नहीं है, जैसे कि एक स्टार या बेज प्राप्त करना, ऐसी स्थिति में क्या संभावना उत्पन्न होती है? तो ऐसी स्थिति में दोस्तों क्या संभावना उत्पन्न होती है? ऐसी स्थिति में अधिगम के प्रति भौतिकवादी अभिवृत्ति का विकास होता है। तो ये एक नंबर इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल्य अवस्था की अवधारणा से क्या अभिप्राय है? तो बाल्य अवस्था की अवधारणा से दोस्तों क्या अभिप्राय है? तो बाल्य अवस्था की जो अवधारणा है उससे दोस्तों समकालीन सामाजिक संरचनावादी मनोवैज्ञानिकों के अनुसार यह एक सामाजिक संरचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है, निम्नलिखित में से कौन सी मध्य बाल्यावस्था की विशेषता है? तो कौन सी जो है मध्य बाल्यावस्था की विशेषता है? तो दोस्तों बच्चे तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देते हैं, ये इसका राइट आंसर हो गया। अब देखते हैं अगला question, child development and pedagogy का अंतिम क्वेश्चन। अंतिम जो क्वेश्चन है वह दोस्तों परिवार एवं पास पड़ोस बच्चों के समाजीकरण की मनोवैज्ञानिक एजेंसी है, प्राथमिक एजेंसी है, मध्य एजेंसी है या द्वितीय एजेंसी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक एजेंसियां हैं। तो ये तीस नंबर के क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। तो ये दोस्तों इस वीडियो में हमने चर्चा की Child Development and Pedagogy यानी cdp की कंप्लीट तीस परसेंट हमने लेवल सेकंड की कर लिए हैं। इसके अलावा दोस्तों लेवल फर्स्ट की पेडोलॉजी आपने नहीं देखी है, लेवल फर्स्ट की जो मैथमेटिक्स आई थी वह आपने नहीं देखी है, इसके अलावा जो ईवीएस यानी एनवायरनमेंट स्टडीज़ आपने नहीं देखी है, तो उन सब का भी वीडियो बनाकर हमने चैनल पर डाल दिया है, वो भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ मिल जाएगा या हमारे चैनल की होम पेज पर जाकर आप देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दें। दोस्तों इस वीडियो के बाद में जो अगला हमारा वीडियो आएगा वो मैथ और साइंस का जो लेवल सेकंड में पार्ट आया था उसकी चर्चा करेंगे। उसके बाद में सामाजिक विज्ञान वाले पार्ट का अगला वीडियो आएगा, वो दोस्तों वीडियो जल्द ही आपको मिल जाएंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर हमारे चैनल Kalam Study को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके, तो आगे आने वाले आंसर की भी आप तक जल्द से जल्दी पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।